नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं ज्योतिषकार कमल आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूं आपके अपने इस प्यारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, कल कुछ लोग बोल रहे थे कि महाराज अप्सरा की sadhana दीजिए। अप्सरा की बेहतरीन साधनाएं हैं, करने वाला कौन है? आजकल लोग sadhana करते कहाँ हैं, सिर्फ टाइम पास करते हैं और sadhana के प्रति उत्सुक तो बहुत रहते हैं, लेकिन sadhana ओरिजिनल में करते ही नहीं है कोई, सब टाइम पास करते हैं। अगर sadhana करनी है तो मैं बताता हूँ आज एक बेहतरीन sadhana, और बहुत लोग जो करते हैं वो सिद्ध भी करते हैं और अपने काम भी निकलवाते हैं। आज मैं आपको एक ऐसी sadhana बताता हूँ, स्वर्ग में देवताओं की अप्सराओं में एक अप्सरा ऐसी है जो इंद्र की सभा में विशेष मायने रखती है। उस अप्सरा का नाम अमृता सत्यम अप्सरा। इस अप्सरा की जो आदमी सिद्धि प्राप्त कर लेता है उसे ये अप्सरा भोग और समृद्धि, आरोग्यता सब कुछ प्रदान करती है। कोई साधक यदि इसकी sadhana सफल कर लेता है तो उसको ये मरने के दिन तक बूढ़ा नहीं होने देती। उसका सौंदर्य बढ़ता ही चला जाता है, उसकी खूबसूरती बढ़ती चली जाती है, उसका आकर्षण, उसका सम्मोहन बढ़ता ही चला जाता है। अमृता सत्यम अप्सरा की sadhana करने वाला साधक हो या साधिका हो, मुस्कुरा के एक बार किसी को भी देख ले, मुस्कुरा के एक बार किसी को भी देख लेना तो वो तत्काल उसके वश में हो जाता है, तत्काल उसके सम्मोहन में आ जाता है, तत्काल उसके आकर्षण में बन जाता है। ये वशीकरण वो नहीं है एकदम बस में हो गया और जिंदगी भर वही वह दिखेगा, वो नहीं। ये प्रेम पूर्ण सम्मोहन है। जैसे कोई छोटे से बच्चे को अपन देखते हैं बड़ा खूबसूरत होता है, अपना मन करता है ना उसको बार बार देखने को, गोद में लेने को, उसी तरह से उसी तरह से एकदम बरबस आकर्षित होते हैं ना उसको देख करके। अमृता अप्सरा जो है वो जिंदगी में अपने साधक को बूढ़ा नहीं होने देती और जिंदगी में कभी बीमार नहीं होने देती। उसे हमेशा समृद्धिशाली बनाए रखती है। धन की उसके पास कोई कमी नहीं रहती, ऐश्वर्यवान रहता है, धनवान रहता है, समृद्ध रहता है, सुखी रहता है, सुख शांति से उसका जीवन बीतता है। मृत्यु को तो कोई नहीं टाल सकता, वो तो खुद भगवान आके कहें तो भी हो सकता है कि मृत्यु को नहीं टाल सकें, क्योंकि मृत्यु तो मनुष्य का अंतिम सत्य है। लेकिन मृत्यु के अलावा बाकी सब कामों में ये अमृता सत्यम जो अप्सरा है वो साधक की बड़ी मदद करती है। sadhana किस प्रकार से की जाएगी उस पर थोड़ी चर्चा करते हैं। दोस्तों, इस sadhana को करने के लिए आपको दो में से कोई एक वार चाहिए, शुक्ल पक्ष का सोमवार या शुक्ल पक्ष का शुक्रवार, दो में से कोई एक वार चाहिए। सोमवार और शुक्रवार की रात 10 बजे के आसपास से sadhana आपकी शुरू हो जाती है। आपको एकदम स्नान करके सुगंधित वस्त्र धारण करके, सफेद, सिर्फ सफेद वस्त्र का मतलब कुर्ता पजामा नहीं, वस्त्र का मतलब धोती और अंगरखा ऊपर कोई ऐसा जो बिना सिला हुआ हो, उसको धारण करके उस पर खुशबू उस पर बढ़िया लगा, महकता हुआ इत्र, सुगंधित इत्र, मधुर मधुर उसकी खुशबू आनी चाहिए। और कमरे में भी मधुर मधुर खुशबू पैदा कर लीजिए, चाहे इत्र की करें, चाहे अगरबत्ती की करें, चाहे धूप की करें, कैसी बढ़िया से बढ़िया धूप, बढ़िया से बढ़िया अगरबत्ती ला करके कमरे में जलाइए और उसके खुशबू मतलब रहनी चाहिए। कमरा खाली खाली सा रहना चाहिए। पूजा जिस समय जिस कमरे में आप sadhana करें ना, उस कमरे में एक बात नोट करके रखो कि ज़्यादा सामान वामान, अलमारियाँ फलमारियाँ, ये भरा हुआ वो भरा हुआ, ऐसा नहीं रहना चाहिए। sadhana जहाँ करते हो वो कमरा खाली खाली सा होना चाहिए। खाली खाली न दिल का मकान रह जाए, तुम गमे यार से कह दो कि यहाँ रह जाए। तो खाली खाली रहना चाहिए थोड़ा, क्योंकि जब खाली कमरा होगा, उस खाली कमरे में बैठ करके चौकी चाकी लगा करके आप sadhana करोगे तो आपकी sadhana में एक वाइब्रेशन उठेगा और वाइब्रेशन में वो तरंगें जो है ना आपके चारों तरफ घूमेगी और वो sadhana को जल्दी सफल करती है। नहीं तो वस्तुएं पड़ी रहती है, उन वस्तुओं से यदि आपकी जो तरंगें उठती है, देखो ऊर्जा अलग है, तरंगें अलग है, वाइब्रेशंस अलग है। देखो ऊर्जा से बनती है वीणा और तरंग से बनती है नाद, है ना। तो नाद तरंग से जो बनता है ना, तो वो जो नाद आपके भीतर बनता है, जो आपके अंदर तरंग बनती है, वो तरंग जब वस्तुओं से टकराती है टकराती है तो वो तरंग कमज़ोर पड़ जाती है, वो तरंग कमज़ोर पड़ जाती है तो शक्ति तक वो पहुंच नहीं पाती। तरंग से ही तो सब कुछ होता है ना। राग, तानसेन जैसे गायक थे जो राग गाते थे, उनके अंदर से तरंग पैदा होती थी। हिरण जहां कहीं भी चल रहे होते, खड़े होते, भाग रहे होते, भागते हुए हिरणों के झुंड जैसे कि तैसे रुक जाया करते थे, स्तंभित हो जाया करते थे, पानी जम जाया करता था। तो ये क्या है? नाद तो है जो सीधा उस वस्तु तक टकराता है, उस वस्तु में ऊर्जा पैदा कर देता है, उस वस्तु में आकर्षण पैदा कर देता है। तो ये जो तरंग बनती है, ये तरंग आपकी टूटे नहीं, इसलिए कमरा खाली खाली रहना चाहिए। sadhana का ये नियम है, चाहे झोंपड़ी में करो चाहे महल में करो, कमरा खाली खाली रहना चाहिए।
ये तो एक बात हुई। अब उस खाली कमरे में करोगे क्या? उस खाली कमरे में आपको एक चौकी लगानी है, चौकी पर श्वेत वस्त्र बिछाना है, इज्जत से बिछाना है। आपका भी सफ़ेद आसन होना चाहिए, सफ़ेद कपड़े होने चाहिए, बता ही दिया। सुरक्षा घेरा कोई आपको बढ़िया आता हो ना, राम जी का, ऐसे राम जी का ना, तो ऐसे लक्ष्मण रेखा वाला वो सुरक्षा घेरा वो लगा देना, क्योंकि ज़रूरी है। इस ये sadhana है सदगुरुदेव की, है ना। उनका एक शिष्य था महावीर जैन, वो इस sadhana को कर रहा था। सुरक्षा घेरा वृक्षा घेरा उसने कुछ लगाया नहीं था और ऐसे ही बैठ गया था। गुरुजी ने तो कहा भी था कि सुरक्षा घेरा लगाओ, उसने नहीं लगाया। सदगुरुदेव जोधपुर वाले, उसने sadhana शुरू कर दी। sadhana शुरू करी, जो सामग्री पड़ी थी ना बाजोट पर, वो सारी सामग्री खड़ी होकर के घूमने लगी उसके चारों ओर। सारी सामग्री कभी ये उठती है, कभी वो पड़ती है, वो पड़ती है, वो उठती है, और ऐसे चारों तरफ सब सामग्रियां ऐसे घूमने लगी, अजीब टाइप की घूमने लगी। वो डर गया और उसने sadhana को छोड़ दिया। अगर नहीं छोड़ता तो कुछ दिन में sadhana सफल हो जाती। जो डर गया, sadhana का तो नियम है, गब्बर सिंह कह के गया वो मर गया, जो डर गया वो मर गया। इसलिए sadhana में डरना मना है। sadhana में तो निडर होकर के, दम रख करके, संयम पूर्वक sadhana करनी पड़ती है। sadhana में नहीं तो भोगी होना पड़ता है, नहीं कायर होना पड़ता है, नहीं रोगी होना पड़ता है, नहीं लोभी होना पड़ता है, नहीं लालची होना पड़ता है। संयम पूर्वक sadhana हो। संयम का मतलब क्या होता है? एक तराजू होती है। संयम, आपने अक्सर संयम नाम सुना होगा। संयम का मतलब क्या? संयम का मतलब होता है बैलेंस। संयम का मतलब आज तक कोई कोई भी ढंग से इसको कहीं भी एक्सप्लेन नहीं किया गया है। कोई योग की किताब में हो, कुछ भी हो, ससंयम, हवा में संयम, आग में संयम, ये वो पता नहीं क्या क्या अष्टांग योग में लिखा हुआ है, है ना। लेकिन संयम का अर्थ कोई नहीं जानता, कोई बताता ही नहीं है ना, कोई एक्सप्लेन ढंग से हुआ। संयम का मूल अर्थ होता है बैलेंस, और बैलेंस का मतलब होता है जो sadhana कर रहे हो उसमें साधक का बैलेंस होना चाहिए। मतलब बैलेंस का अर्थ क्या है कि शक्ति को, शक्ति जिस प्रकार की है उस प्रकार से साधक का, देखो ये ध्रुव साधक का है, वो ध्रुव शक्ति का है, शक्ति का ध्रुव और साधक का ध्रुव एक जैसा हो जाना चाहिए, तब उस sadhana में बैलेंस बनता है। तो sadhana में न तो लोभ चलता है, न लालच चलता है, न काम वासना चलती है, न कुछ और चलता है, न कुछ और चलता है। sadhana में पूर्ण पवित्रता और शांत चित्त चाहिए। जितना शांत चित्त से हम sadhana करेंगे उतनी हमारी sadhana जल्दी सफल होगी। और जितना मन विचलित है, उतनी sadhana तो होगी नहीं, कभी दिल्ली कभी देहरादून, तो ऐसी sadhana नहीं होती। sadhana के लिए, इस sadhana के लिए तो विशेष ही नियम है कि मन को शांत रखना पड़ता है। तो आप पहले योग प्राणायाम कर लीजिए अपना अच्छी तरह से, मन को शांत रखने की पहले चेष्टाएं कर लीजिए। हालांकि योग प्राणायाम से मन शांत होता है ज़रूरी नहीं है, लेकिन फिर भी योग प्राणायाम करने से कम से कम अवलंबन तो रहेगा कि हाँ मन शांत करने की कोशिश कर रहे हैं, तो योग प्राणायाम करके मन को शांत करने की कोशिश कर लीजिए। मन तो शांत विचारों की निष्क्रियता से, विचारों के स्तंभन से होता है। जब विचार स्थिर हो जाते हैं तो मन शांत हो जाता है, और विचार स्थिर हो जाते हैं उसके लिए ध्यान की ज़रूरत है। तो sadhana से पहले, अब अभी हमारे गुरु जी खुशहालनाथ जी वो sadhana करवा रहे हैं, वो sadhana पहले ये सब चीज़ें सिखाते हैं अपने शिष्य को किस प्रकार से sadhana. देखो खाली sadhana मैं बता देता हूँ बकर बकर करके, यहाँ ये ये रख दो वो रख दो, उससे कोई फ़ायदा नहीं है। जब तक sadhana के मूल तत्व नहीं पहचानोगे sadhana होने का सवाल नहीं। तो sadhana के लिए सबसे पहली चीज़ जरूरी होती है नाड़ी शोधन प्राणायाम। नेट पर सर्च कर लेना, आपको पता चल जाएगा, नहीं तो रामदेव बाबा तो है ही। बस नाड़ी शोधन प्राणायाम आप सीख लो, नाड़ी शोधन प्राणायाम और ध्यान, कम से कम 15-20 मिनट का मेडिटेशन, ध्यान, त्राटक, विपश्यना, कुछ भी। ये जो ध्यान की गहरी गहरी, देखो विज्ञान भैरव तंत्र में सौ से एक सौ आठ से भी ज़्यादा ध्यान की पद्धतियाँ दी हुई है। उनमें से कोई भी बढ़िया पद्धति ध्यान की आप चूज, चूज कीजिए और उस पद्धति से आप ध्यान कीजिए। हर, हर व्यक्ति के लिए अलग-अलग ध्यान की पद्धति काम करती है, तो अपने हिसाब से ध्यान की पद्धति का चुनाव कीजिए और वो ध्यान कीजिए आप। बहुत बहुत बढ़िया रहता है, sadhana फटाफट सिद्ध होती है। मैं जब sadhana करने गया था अपने गुरु जी के पास, सबसे पहले रत्नाथ जी के पास, तो रत्नाथ जी ने मुझे सबसे पहले नाड़ी शोधन प्राणायाम ही करवाया था। और नाड़ी शोधन प्राणायाम और ध्यान, इन दो पर ही जोर दिया था। बैठ के ये sadhana, बाकी sadhana को भूल जाता हूँ, पहले ये दो काम कर, नाड़ी शोधन प्राणायाम और विपश्यना ध्यान और ध्यान त्राटक, बाह्याभ्यंतर त्राटक, ये सब चीज़ें मुझे सिखाई थी सबसे पहले। तो क्या है कि ध्यान और ये सब करने से, प्राणायाम और ध्यान करने से मन भी शांत होता है और sadhana में आप सफलता प्राप्त कर सको, शक्ति से आप जुड़ सको, ऐसी क्षमता भी आप में पैदा होती है। तो अब क्या करना है, सोमवार का दिन हो, शुक्रवार का दिन हो, स्नान कर लिया, शरीर पर इत्र वगैरह लगा लिया, सफ़ेद कपड़े पहन लिए, सफ़ेद आसन लगा लिया, पूर्व दिशा की तरफ मुंह कर लिया, एक चौकी लगा ली, चौकी पर सफ़ेद कपड़ा लगा लिया, उस सफ़ेद कपड़े पर एक काली कोड़ी आती है, श्यामा कोड़ी। श्यामा कोड़ी को आपको लेके आना है या कहीं कोई दुकानदार को जान पहचान का हो तो उस, उससे मंगवाना है। उस श्यामा कोड़ी को आप प्राण प्रतिष्ठित करके रखिए। एक अत्यंत सुंदरी अप्सरा का चित्र आप पहले निकलवा लीजिए। चित्र बाजोट पर स्थापित करना, चित्र की पंचोपचार पूजा करनी है और वो जो कौड़ी है वो कौड़ी ही शक्ति को खींचती है, ये उसका मूल होता है। तो उस कौड़ी को क्या करना पड़ता है, गंगा जल से धो करके एक ताम्र, तांबे की या चांदी की प्लेट में अपने सामने रखिएगा। अब उस कौड़ी पर आपको धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष के नाम से चार तिलक निकालने कुमकुम से। अब कुमकुम से चार तिलक निकालने के बाद में फिर उस पर अक्षत रखिएगा, पुष्प रखिएगा, प्रसाद रखिएगा, कलावा रखिएगा, बहुत सारी चीज़ें हैं ना। वो षोडशोपचार पूजा, पंचोपचार पूजा, जैसी भी आपको पूजा करनी आती है, जो जो भी आप देवता पर चढ़ा सकते हो प्यार से चढ़ाइए। प्यार से चढ़ा दिए, आपने पूजा कर दी। अब इसमें जो दीपक लगाना है उसकी एक नई विधि है, अलग विधि है, वो कैसे लगाएंगे वो आपके पास देखिए। ये जो sadhana है ना, ये इक्यावन माला की sadhana है, तो आपकी ये तो है नहीं कि दस पंद्रह मिनट में पूरी हो जाएगी sadhana में, तो आपको तीन चार घंटे लगेंगे। तो आपको एक बड़ा दीपक लेना है मिट्टी का, मिट्टी का बड़ा दीपक धो करके साफ करके एकदम सूख जाए तब लेना, और एक दीपक और लेना है। अब आपको चावलों की एक ढेरी लगानी है उस कोड़ी के पास में। चावलों की ढेरी के ऊपर एक दीपक रखना है, उस दीपक में थोड़ा सा पानी डाल देना, शुद्ध जल डाल देना, शुद्ध जल डाल दिया। अब उस जल वाले दीपक के ऊपर फिर एक दीपक रखना है जिसमें पड़ी रुई की बातें लगानी है। बाती का मुंह आपके तरफ रहना चाहिए, घी शुद्ध होना चाहिए या फिर कोई सुगंधित तेल होना चाहिए, चमेली का तेल जैसे, दोनों में से कोई भी चीज़ हो वो वहाँ होनी चाहिए। अब आप दीपक प्रज्वलित कीजिए। दीपक प्रज्वलित करके देवी को भोग लगाइए। भोग में आप खीरान या खीर का प्रसाद बना करके नित्य आप अर्पण कीजिए तुलसी के साथ। इससे पहले भगवान महादेव और भगवान इंद्रदेव की पूजा आप कर लीजिएगा, सुबह ही कर लीजिएगा, वो रात को नहीं करें तो। अब एक माला गणेश जी की, एक माला गुरु की और इक्यावन माला अप्सरा की जपिए। इस माला में जो माला होती है वो बिल्कुल अलग होती है। इस sadhana में माला जो होती है वो अप्सरा माला होती है। उस माला को विशेष सिद्ध करना पड़ता है, विशेष प्राण प्रतिष्ठित करके, और फिर इस sadhana को आपको करना पड़ता है। आप इस sadhana को टाइम लिमिट नहीं है, वैसे तो sadhana तीन दिन की है, तीन दिन में sadhana हो गई तो ठीक है, नहीं तो कोई टाइम लिमिट नहीं है। रात दस बजे से आपको sadhana में बैठना है, संयम पूर्वक बैठना है, एकदम शांत शांत चित्त होकर के बैठना है, और बैठना है तब तक बैठना है जब तक आपकी sadhana पूर्ण नहीं होती है। अब इस sadhana को पूर्ण होने में तीन दिन भी लग सकता है, छः भी लग सकता है, नौ भी लग सकता है, अठारह भी लग सकता है, इक्कीस भी लग सकता है, लेकिन sadhana पूर्ण होगी अवश्य, यह निश्चित है। sadhana आपको उत्तर नहीं देगी, टाइम ले सकती है, तीन से लेकर के टाइम ले सकती है, तीन से लेकर के इक्कीस दिन तक का भी टाइम ले सकती है, और भी आगे ले सकती है। मैं यह नहीं कहता कि आप बैठोगे तो तुरंत आपकी अप्सरा आ जाएगी, हालांकि उससे तो व्यू तो ज़्यादा आते हैं, लेकिन सत्य तो सत्य है ना। अब अमृता सत्यम अप्सरा है तो थोड़ा तो सत्य का पालन करना ही पड़ेगा। तो ये बात तो बतानी पड़ेगी कि भाई टाइम तो इसमें लेगी आपका। और एक बार sadhana सिद्ध हो गई, फिर तो आपको कोई टेंशन नहीं। इतनी सौम्य अप्सरा है कि भोग मोक्ष सब कुछ आपको दिलवा सकती है, आपका आध्यात्मिक स्तर बढ़ा सकती है, आपका सांसारिक स्तर बढ़ा सकती है, आपकी वैल्यू बढ़ा सकती है, आपका स्टैंडर्ड बढ़ा सकती है, लोगों में आपका सम्मान बढ़ा सकती है, क्या नहीं कर सकती, सब कुछ कर सकती है। तो इस प्रकार से बहुत प्यारी sadhana है। ये sadhana गुरु की देख रेख में गुरु से दीक्षित होकर के फिर इस sadhana को कीजिएगा ताकि आपको sadhana में सफलता प्राप्त हो। मंत्र इसमें जो आप काम में लेंगे वो तो गुरु से दीक्षित होकर के ही लेना पड़ेगा, ऐसे तो किसी काम का है नहीं। फिर भी बता देते हैं, ओम ह्रीं ह्रीं हुम हुम जनतप रंजनी सत्यम। ओम ह्रीं ह्रीं हुम हुम जनतप रंजनी सत्यम, इस मंत्र का जाप करके आप sadhana को सफल कर, कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। पहली बार हमारे चैनल पर आए चैनल को सब्सक्राइब करना, पास में जो बेल आइकॉन का बटन है वो दबा देना ताकि हमारी ज्ञानवर्धक जानकारीपूर्ण वीडियो सबसे पहले आपके पास आ सके। जय श्री कृष्णा दोस्तों।